उत्तरप्रदेश में जुसरीके से आखरी चरण का मतदान हो रहा है एक घंटे हो चुके है बड़ी कबर इस वक्त सोनभद्र से आ रही है यहाँ जिले की दो नकसल प्रभावित विधान सभार रॉबर्स गयंज और दुद्धी में सुभा साथ बज़े से शाम चार बज़े मतदान होगा यानि मतदान एक घंटे कम यहां होगा शेश दो गोरावल और ओबरा पर सुभा साथ बज़े से शाम पांच बज़े तक वोट पढ़ेंगे जो पढ़ना शुरू हो चुके हैं सुनभद्रों जिले की चौर विधान सभाओं को 28 जोन और 131 सेक्टियों में डि पर सुभा से ही वोटिंग शुरू हो चुकी है चुकि सुनभद्र में नकसर प्रभावित इलाकी को ध्यान में रखते हुए एक घंटे वोटिंग कम की गई है और आपको बताएंगे दुद्धी और डॉबर्ड्स गंच के वो इलाके हैं जिनको सेंसिटिव माना जाता है तो आपको बताएं कि आज आखरी चरन का मतदान जो सुबह साथ बजो से जारी है पूर्वांचल के साथ जिले हैं जिनमें 40 सीटे हैं जिस पे वोट डाले जा रहे हैं तो यूपी का यी दंगल का आखरी पडाव है आज और आपको बताएं ये आखरी पडाव बहुत हो गया था क्योंकि वारणनसी की सीट भी इसी में शामिल है वारणनसी भी इसी चरण में शामिल है और प्रचार वहां देखने का मिला वह अपने आप में बहुत अलग और खास था अंशमन पांजे हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं अंशमन क्या बताया जा रहा है अभी किस तुरी के समद्दान आगे बढ़ रहा है खास वर पर जो नक्सल प्रभावित इलाके हैं इनको लेकर कि अबताया रहा है लोग अपने घरों से निकलना शुरू हो चुके इसको देखते हुए भी मद्दाता सुबह से ही लाइनों में खड़े होने जिख रहे हैं और चुली एंशुमार आपसे आगे भी अपडेट लेंगे जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तुसोन मेदर नक्सल प्रभावित इलाका है और ऐसे में खास ध्यान भी रखा गया है और इसलिए जो बोटिंग का टाइम है वो बाकी जगों पर अलग है और यह यहां पर अलग है एक घंटा यहां पर कम किया गया है